Hi friend, welcome back to my channel. मेरे चैनल PRIETY MISHRA CRAFTS में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए देखिए बहुत ही प्यारा डिज़ाइन का कान्हा जी के लिए हैट बनाने के लिए लाई हूँ। ये देखिए दो और तीन नंबर की कान्हा जी के लिए है। और ये देखिए ये बहुत ही प्यारे डिज़ाइन का कान्हा जी का टोपी बन के रेडी हो गया है फ्रेंड। इसे बनाने में देखिए बहुत ही आसान तरीके से ये बन जाता है, बहुत ही सिंपल है। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए फ्रेंड तो please like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। तो चलिए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इस तरह से ऐसे हमें नॉट लगा लेना है। देखिए हमने एक नॉट लगा लिया। अब इसमें हमें एक, दो, तीन, चार, चार ऐसे चैन बनाना है। और जहाँ पे देखिए हमने फर्स्ट चैन बनाया है उसी में इस तरह से हमें देखिए सिंगल क्रोचेट देखिए स्लिप स्टिच कर देना है इस तरह से। और फिर हम इसमें एक, दो, दो चैन बना लेंगे। और ये देखिए जो बीच में हमने ये सिंगल क्रोचेट किया है, यहाँ पे देखिए बीच में जो गैप है उसी में हमें इस तरह से देखिए बीस बार डबल क्रोशिया बनाना है। ऐसे ही एक, फिर देखिए उसी होल में दो, तीन, चार, पाँच। देखिए ये जो बीच में गैप है उसी में हमें ऐसे ही बीस डबल क्रोशिया बना लेना है। सात, आठ, इसी तरह से देखिए फ्रेंड हमें बीस डबल क्रोशिया बनाना है। नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, देखिए तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह और एक ही सोलह, सत्रह, अठारह और ये देखिए उन्नीस और ये देखिए लास्ट में एक बीस। ऐसे ही हमें बीस डबल क्रोशिया बना लेना है। अब देखिए इसे हमें यहाँ पे जहाँ पे हमने फर्स्ट में थ्री चैन बना, टू चैन बनाया था उसी में हमें इस तरह से देखिए इसे स्लिप स्टिच कर देना है इस तरह से, ऐसे ही। अब इसके बाद देखिए हम एक चैन बना लेंगे और फिर जो हमने ये बीस डबल क्रोशिया किया है उसी के हर एक चैन में हमें एक एक बार ऐसे ही सिंगल क्रोचेट करते जाना है। इस तरह से देखिए हमें सिंगल क्रोशिया हर एक में कर लेना है।
जो हमने नीचे बीस डबल क्रोशिया बनाया है फ्रेंड, उसी के चैन में हमें इसी तरह से बीस बार सिंगल क्रोशिया कर लेना है। इस तरीके से देखिए हम करते जाएंगे। ये लाइन हमें ऐसे ही कंप्लीट करना है। देखिए इस तरह से हम हर एक जो हमने नीचे डबल क्रोशिया किया है उसी के चैन में हमें इस तरह से सिंगल क्रोशिया करते जाना है। देखिए ऐसे ही हम सिंगल क्रोशिया करते जा रहे हैं। देखिए ऐसे ही हमने सिंगल क्रोशिया कर लिया। यहाँ से देखिए हमने स्टार्ट किया था, हम लास्ट तक आ गए। अब यहाँ पे हमें देखिए फिर से ऐसे स्लिप स्टिच कर लेना है। जहाँ पे हमने ये सिंगल क्रोशिया शुरू किया था वहाँ पे इस तरह से देखिए हमने सिंगल स्लिप स्टिच कर लिया, ज्वाइन कर लिया। अब फिर एक चैन लेना है और फिर उसी तरह से हमें हर एक चैन में जो हमने नीचे सिंगल क्रोशिया किया है उसी में फिर से ऐसे ही सिंगल क्रोशिया करते जाना है। इसी तरह से हम पांच लाइन बना लेंगे फ्रेंड। इसे जैसे हम ये सिंगल क्रोशिया कर रहे हैं इसी तरह से हमें पांच लाइन बनाना है सिंगल क्रोशिया का। देखिए ये हम दूसरी लाइन बना रहे हैं। सेम इसी तरह से हम टोटल पांच लाइन बना लेंगे। तो चलिए मैं आपको ऐसे ही पांच लाइन बना के फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड, सेम उसी प्रोसेस से मैंने एक दो तीन चार पाँच, पाँच लाइन बना लिया है। अब यहाँ पे देखिए हमें एक ऐसे ही चैन बना के ऊल को कट कर लेना है इस तरह से। ऐसे ही देखिए ऊन में हम नॉट लगा के कट कर लिए। ये मैंने ग्रीन कलर का ऊन क्रोशिया में अटैच करके ले लिया है। अब देखिए इसे हमें इस तरह से जो हमने बीस चैन बनाया है नीचे सिंगल क्रोशिया का, उसी में हमें इस तरह से अटैच कर लेना है। ऐसे ही देखिए हमने ग्रीन कलर का ऊन अटैच कर लिया। अब हर एक चैन में हमें दो बार ऐसे ही डबल क्रोशिया बनाना है। उसके लिए देखिए यहाँ पे हम एक चैन बना लेंगे इस तरह से और फिर देखिए उसी जगह पे हमें फिर से एक बार ऐसे ही सिंगल क्रोशिया कर लेना है। फिर ऐसे ही देखिए दूसरे चैन में जाना है, फिर उस चैन में भी हमें ऐसे ही एक दो, एक चैन में हमें दो बार ऐसे ही सिंगल क्रोशिया करना है। फिर देखिए नेक्स्ट चैन में जाना है, फिर एक दो, फिर देखिए दूसरे चैन में जाना है, वहाँ पे भी हमें इस तरह से एक दो। फिर देखिए दूसरे चैन में ऐसे ही हमें हर एक चैन में ऐसे दो दो बार single crochet, half double crochet करते जाना है। देखिए एक चैन में हमें दो बार हाफ डबल क्रोशिया करना है इस तरह से। देखिए एक, दो। फिर ऐसे ही दूसरे चैन में जाना है, उसमें भी हमें दो बार ऐसे हाफ डबल क्रोशिया। इसी तरह से देखिए हमने नीचे जो बीस चैन बनाया है सिंगल क्रोशिया का, उसी में ऐसे ही हमें दूसरी लाइन, इस लाइन में हमें हाफ डबल क्रोशिया चालीस कर लेना है। हर एक चैन में ऐसे दो दो बार हाफ डबल क्रोशिया करते जाना है। इसी तरह से फ्रेंड हमें ये लाइन बना के कंप्लीट कर लेना है। देखिए सेम उसी तरह से ऐसे मैंने ये चारों तरफ ऐसे ही हाफ डबल क्रोशिया बना लिया है। अब लास्ट में देखिए जहाँ पे हमने एक चैन बनाया था उसी में हमें इस तरह से स्लिप स्टिच करके अटैच कर लेना है और एक ऐसे ही चैन बना के हमें वूल को कट कर लेना है। यहाँ पे इस तरह से देखिए हमने ऊन को कट करके नॉट लगा लिया। बहुत ही प्यारा सा कान्हा जी का हैट बन के रेडी हो गया है।